Pro Kabaddi League में बुधवार का दिन बेहद खास है। आज हरियाणा स्टीलर्स और पुनेरी पलटन के साथ जयपुर पिंक पैंथर्स और तेलुगु टाइटंस के बीच दो अहम मुकाबले खेले जाएंगे। दोनों टीमों के बीच होने वाले इस मुकाबले में किस टीम का पलड़ा भारी है और किस खिलाड़ी पर रहेंगी सबकी नज़र, आइए जानते हैं। लेकिन मुकाबलों की बात से पहले बात कर लेते हैं WinZO ऐप की। आप WinZO ऐप पर जाकर 100 से ज़्यादा games खेल सकते हैं जो कि 12 भाषाओं में है। खास चीज़ तो ये है कि यहाँ पर रमी, पोकर, फ्री फायर जैसे ढेर सारे games हैं। इनके अलावा एक नया feature है Fantasy War, जहाँ पर आपको experts की बनी बनाई टीमें मिलेंगी और आप इसमें से किसी भी टीम को अपनी टीम बनाकर खेल सकते हैं। इसके अलावा वर्ल्ड वॉर कॉन्टेस्ट में जाकर आप 2 से 4 टीमों के साथ भिड़कर जीत भी सकते हैं। तो है ना ये काम का ऐप। चलिए अब लौटते हैं मुकाबलों पर। पहला मुकाबला हरियाणा स्टीलर्स और पुनेरी पलटन। दिन का पहला मैच है और बेहद खास भी। दोनों ही टीमें इस समय मुश्किल में हैं और पॉइंट्स टेबल में बॉटम 5 में बनी हुई हैं। हरियाणा की बात करें तो उसके हिस्से में अब तक इस सीज़न में सिर्फ 3 जीत आई है, जबकि पुनेरी के हिस्से में केवल 4। दोनों ही टीमों के बीच अंतर भी केवल 3 ही पॉइंट्स का है। हरियाणा के नाम 24 जबकि पुणे के नाम महज 21 पॉइंट्स हैं। शुरुआत करते हैं हरियाणा की बात से। इस सीज़न उनका अब तक का प्रदर्शन बेहद निराशाजनक रहा है। शुरुआत पटना पायरेट्स और जयपुर पिंक पैंथर्स के खिलाफ हार से हुई। तीसरे मैच में तेलुगु टाइटंस के खिलाफ 2 पॉइंट से जीत मिली, लेकिन अगले ही मैच में बेंगलुरु बुल्स के खिलाफ फिर से टीम की हार हो गई। लेकिन अगले 3 मैच में टीम ने शानदार वापसी की, एक में भी हार का सामना नहीं किया। Gujarat Giants और बंगाल वॉरियर्स के खिलाफ जीत हासिल की, जबकि U Mumba के खिलाफ एक शानदार और करीबी मैच टाई खेला। इसके बाद टीम ने एक बार फिर से मोमेंटम खोया और अगले तीनों मैच गंवा दिए। कुल मिलाकर इस टीम ने अब तक 10 मुकाबले खेले हैं, जिनमें उन्हें 3 में जीत और 5 में हार मिली है। इसके अलावा 2 मैच टाई भी रहे। हरियाणा को अगर इस टूर्नामेंट में बने रहना है तो आने वाले मैचेस में अच्छा प्रदर्शन करना होगा, जिससे वो प्लेऑफ्स में अपनी जगह बना पाएं। हरियाणा के लिए किन खिलाड़ियों पर नजर रहेगी ये भी जान लेते हैं। हरियाणा की टीम के टॉप परफॉर्मर्स की बात करें तो सबसे ज़्यादा प्रभावित किया उनके रेडर विकास कंडोला ने। विकास अब तक इस सीज़न में 3 सुपर 10 लगा चुके हैं और 10 मैच में 80 रेड पॉइंट्स कमाकर इस सीज़न टीम के लीडिंग रेडर बने हुए हैं। इसके अलावा जिन 2 रेडर्स ने और प्रभावित किया है वो है मीतू और रोहित गुलिया। मीतू इस सीज़न में अब तक 3 सुपर 10 लगाकर 10 मैच में 56 पॉइंट्स अपने नाम कर चुके हैं। वहीं रोहित की बात करें तो उन्होंने भी इस सीज़न 1 सुपर 10 लगाया है और 9 मैच में 46 पॉइंट्स टीम को दिए हैं। डिफेंस में हरियाणा की टीम ने अच्छा प्रदर्शन किया है, जिसका श्रेय जाता है टीम के 2 टॉप डिफेंडर्स सुरेंद्र नाडा और जयदीप को। दोनों ही खिलाड़ी इस सीजन में अब तक 2-2 हाई फाइव लगा चुके हैं। जयदीप के नाम 10 मैच में 31 पॉइंट्स हैं, वहीं उतने ही मुकाबलों में नाडा के नाम 29 पॉइंट्स हैं। इनके अलावा तीसरे नंबर पर है मोहित, जिन्होंने 17 टैकल पॉइंट्स लिए हैं और टीम का काम कुछ आसान किया है। अब बात करते हैं पुनेरी पलटन की।
उनके अब तक के सफ़र को देखेंगे तो उनके लिए सीज़न की शुरुआत भुलाने लायक है। पहले पाँच मैच में टीम सिर्फ एक ही मैच जीत पाई। हालांकि इस खराब शुरुआत के बाद टीम ने वापसी की और अपने आप को टूर्नामेंट में जिंदा रखने की कोशिश की। अगले पाँच मैच में टीम ने तीन में जीत हासिल की, जबकि दो में उन्हें फिर से हार देखनी पड़ी। टीम ने Gujarat Giants को सात, बंगाल वॉरियर्स को बारह और U Mumba को तो उन्नीस पॉइंट्स के बड़े अंतर से हराया। इसके बाद जयपुर और दिल्ली के खिलाफ टीम को हार मिली। पुणे की टीम अब तक इस सीजन में दस मैच खेल चुकी है, जिनमें से चार में उन्हें जीत मिली है और छह में हार का सामना करना पड़ा। टीम के नाम अब तक इक्कीस पॉइंट्स हैं। शुरुआती पांच मैचों को हटा दिया जाए तो टीम अच्छी नजर आ रही है और उम्मीद है कि इस मैच में अच्छा प्रदर्शन कर कर वापसी भी करेगी। अब पुनेरी की टीम की नज़र किन खिलाड़ियों पर रहेगी इसकी बात कर लेते हैं। उनको सबसे ज़्यादा, जी हाँ, उनकी टीम के लिए जिस खिलाड़ी ने सबसे ज़्यादा प्रभावित किया है वो है ऑलराउंडर असलम इनामदार। इस सीजन अब तक सत्तर पॉइंट्स रेड में ले चुके हैं और तेईस पॉइंट्स डिफेंस में भी अपने नाम किया। असलम ही वो खिलाड़ी हैं जिसने इस टीम को अभी तक इस टूर्नामेंट में जिंदा रखा हुआ है। वे इस सीजन दो सुपर टेन भी लगा चुके हैं। असलम के बाद रेडर मोहित गोयत नौ मैच में अड़तालीस और पंकज मोहिते ने छः मैचों में इक्कीस रेड पॉइंट्स लाकर दिए हैं। अब अगर डिफेंस की बात करें तो यहाँ पर टीम के दो डिफेंडर्स हैं, विशाल भारद्वाज और अभिनेश नटराजन। दोनों इस सीजन तेईस तेईस पॉइंट डिफेंस में ला चुके हैं। इनके अलावा सोमबीर भी डिफेंस में ठीक ठाक प्रदर्शन कर रहे हैं और अब तक ग्यारह टैकल पॉइंट्स ले चुके हैं। तो इस मुकाबले में एक कड़ी टक्कर देखने को मिल सकती है। अब बात करते हैं दिन के दूसरे मुकाबले की, Jaipur Pink Panthers versus Telugu Titans, क्योंकि ये जो मुकाबला है इसमें जयपुर की टीम पर सबकी नजरें रहेंगी। एक तरफ जयपुर की टीम इस सीजन अच्छा प्रदर्शन करते हुए पॉइंट्स टेबल में टॉप फाइव में बनी हुई है और एक जीत का मतलब है कि वो और बेहतर स्थिति में होगी, और दूसरी तरफ है तेलुगु की टीम जो पॉइंट्स टेबल में सबसे निचले स्थान पर है, जिसे अब भी इस सीजन में अपनी पहली जीत की तलाश है। जयपुर की बात करें तो सीजन की शुरुआत इतनी अच्छी नहीं रही थी, लेकिन जैसे जैसे सीजन आगे बढ़ा टीम अपनी लय पकड़ती गई। जयपुर की टीम अपने शुरुआती छः मैच में से सिर्फ दो ही मैच जीत पाई। पहले छः मैच के बाद टीम के नाम महज तेरह पॉइंट्स थे, लेकिन इसके बाद अगले चार मैच में टीम ने क्या शानदार वापसी की और एक भी मुकाबले में हार नहीं देखी। सबसे पहले पुणे को पाँच पॉइंट से हराया, फिर दिल्ली को दो पॉइंट से मात दी, उसके बाद पटना को नौ पॉइंट से हराया और तमिल के खिलाफ हुआ मुकाबला इकतीस इकतीस के स्कोर पर टाई रहकर खत्म किया। कुल मिलाकर टीम दस मुकाबले खेल चुकी है, जिनमें पाँच जीती है, चार में हारी है और एक टाई मैच खेला है। टीम के नाम अब तक इकतीस पॉइंट्स हैं। अब दूसरी तरफ है तेलुगु की टीम। सीजन टीम को एक भी जीत नसीब नहीं हुई है। अब तक दस मैच खेले हैं, जिनमें आठ में हार मिली है और दो मैच टाई रहे। बारह पॉइंट्स के साथ तेलुगु का हाल बेहाल है और वो बारहवें नंबर पर है। हालांकि टीम की शुरुआत इतनी खराब नहीं कही जा सकती, क्योंकि पहले मैच में तमिल थलाइवास के खिलाफ मैच टाई रहा था। अगले दो मुकाबले बेहद कड़े खेले।
लेकिन उसके बाद टीम का मामला डामाडोल हो गया, क्योंकि उनके कप्तान और top performer Siddharth Baahubali Desai injured होकर टूर्नामेंट से बाहर हो गए और टीम इस सदमे से उबर नहीं पाई। देसाई की गैर मौजूदगी में टीम का चौथा मैच टाई रहा, लेकिन इसके बाद तेलुगु की टीम अगले पांच मैच गंवा चुकी है। टीम की नजरें किस पर रहेंगी, अब इसकी बात कर लेते हैं। शुरुआत जयपुर से ही करेंगे। इस टीम की निगाहें रहेंगी अर्जुन देशवाल और दीपक निवास हुड्डा पर। ये दोनों ही खिलाड़ी इस सीजन अपनी टीम के लिए बेहद महत्वपूर्ण साबित रहे हैं। अर्जुन की बात करें तो वे इस सीजन 114 पॉइंट्स के साथ जयपुर के टॉप रेडर हैं। वहीं अर्जुन अब तक इस सीजन में सात सुपर टेन भी लगा चुके हैं। दीपक के इस सीजन बासठ पॉइंट्स हैं। डिफेंस की बात करें तो सबसे ज़्यादा प्रभावित किया है टीम के डिफेंडर साहुल कुमार ने। साहुल अब तक नौ मैच खेल चुके हैं, जिनमें उनके नाम टीम के लिए सबसे ज़्यादा उनतीस टैकल पॉइंट्स हैं। इनके अलावा दूसरे सबसे कामयाब डिफेंडर हैं संदीप धुल। धुल ने महज सात मैच में पंद्रह पॉइंट्स अपने नाम किए। इन दोनों के अलावा डिफेंडर विशाल बारा और ऑलराउंडर नवीन नौ टैकल पॉइंट्स अब तक ले चुके हैं। तेलुगु टाइटंस की बात करें तो अगर किसी खिलाड़ी ने सबसे ज़्यादा प्रभावित किया है तो वो है रेडर रजनीश। रजनीश इस सीजन तूफानी खेल दिखाते हुए सिर्फ छः मैच में छप्पन रेड पॉइंट्स ले चुके हैं। छः में से तीन मुकाबलों में वो सुपर टेन भी लगा चुके हैं। इनके अलावा रेडर अंकित बेनीवाल ने भी शानदार खेल दिखाया। अंकित के नाम दस मैच में पचास रेड पॉइंट्स हैं। डिफेंस की बात करें तो निगाहें होंगी टीम के सबसे कामयाब डिफेंडर्स संदीप कंडोला और ऋतुराज कोरावी पर। संदीप के नाम आठ मैच में उन्नीस पॉइंट्स हैं, जबकि कोरावी के नाम नौ मैचों में सोलह टैकल पॉइंट्स हैं। संदीप ने सीजन एक हाई फाइव भी लगाया। इस तरह से Pro Kabaddi League में बुधवार के दिन फैंस को ढेर सारा मजा आने वाला है। Pro Kabaddi League के इन दोनों मैचेस के लिए जो रिसर्च का काम किया है वो किया है प्रवीण नेहरा ने। कैमरे के पीछे हैं जेरी, मैं हूं विपिन। शुक्रिया।